आज जो मैं आपके लिए मूवी लेकर आया हूँ, उसका नाम है Retribution, वो अभी हाल ही में, August 23 में रिलीज हुई है, इस मूवी में एक जेंटलमेन अपने बच्चों को स्कूल जोड़ने जाता है, और तभी उसे फदा चलता है कि उसकी कार में बॉंब है, जिसने वो बॉंब ल आपके लिन में रहता है, तभी उसके पास उसके पार्टनर का फोन आता है, और वो कहता है कि काल्स को शेयर मार्किट में लोस हुआ है, वो अपना बाकी रुपया निकालना चाहता है, उसे एक बार कॉल कर लो, वो कहता है कि घर से निकलते समय करूंगा, फिर जब वो कर देता है, और पैदल ही स्कूल जाने लगता है, फिर मैट एमिली को लेकर अपनी मर्सिदीस कार में जाता है, और जैसे ही वो सीट पर बैठता है, सीट का फ्रैशर डिटेट हो जाता है, फिर उसकी कार में अन्वांटिड नोटिफिकेशन आने शुरू हो जाती है, फिर कार को लेकर वहां से निकलता है, और अपने बेटे जैक को कार में बैठने के लिए कहता है, उसके बाद वो अपने क्लाइंट को फोन करता है, उसका क्लाइंट कहता है कि मुझे रातो राव 3 मिलियन यूरो का लोस हो गया है, मैं अपने बाकी पैसे निकलवा रहा हूँ, फ फाइनली वो अपने क्लाइंट को पैसे ना निकलवाने के लिए मना लेता है, अब कुछ जिरवाद उसे काड़ के अंदर एक फोन की रिंग सुनाई देती है, वो देखता है कि ये फोन उसका नहीं था, फिर वो फोन उठा लेता है, फोन पर एक unknown person की आवाज आती है, वो कहत फोन को लोक लगा हुआ था, इतने में फोन फिर से बजने लगता है, लेकिन मैट फोन की रिंग बंद कर देता है, फिर वो सीट के नीचे हाथ मार के देता है, उसे कोई डिवाइस जासा कुछ महसूस होता है, फिर वो अपनी काड़ को साइड में रोक के अपने फोन से करके कॉल रिसीव करता है कोलर कहता है कि कार्ड को चलते रहने दो अब खे बार कार्ड रोखने की गलती मत करना फिर वो कहता है कि device pressure plate से जुड़ा हुआ है जैसे ही sheet से pressure कम हुआ bomb विस्पोट हो जाएगा और दूसरी बात इसका एक remote मेरे पास भी है तुमने जैसे ही police को बुलाने की कोशिश की मैं trigger दबा दूँगा Matt कहता है कि मेरा बेटा बेटी कार में है प्लीज उन्हें जाने दो कोलर कहता है ये तो और भी अच्छी बात है Matt उससे request करता है लेकिन वो कहता है कि seat पर से pressure कम होते ही कार फट जाएगी तुम्हें बस मेरे एक दो कांग करने होंगे उसके बाद मैं तुम्हें छोड़ दूँगा Matt कहता है कि अगर मैंने तुम्हारे साथ कुछ बुरा किया है या मेरी वज़ा से तुम्हारा कोई लोस हुआ हूँ तुम्हें माफी मांगता हूँ इतने में उसके partner का phone आता है Matt फोन नहीं उठाता फिर वो अपनी कार को गलत रास्ते मोड लेता है कॉलर कहता है कि मैं तुम्हें देख रहा हूँ Matt को अपने पीछे आने वाले एक बाइकर पां शक हो जाता है क्योंकि Matt जिस तरफ भी कार मोड रहा था वो बाइक वाला भी उसी तरफ आ रहा था फिर Matt अचानक से कार की ब्रेक मारता है और वो बाइकर गिर जाती है फिर वो Matt पर चिलाने लगती है लेकिन Matt समझ जाता है कि ये कोई और है और वहां से निकल जाता है फिर कॉलर कहता है कि अपना फोन छोड़कर बाकि सभी फोन कार से बाहर फेंग तो Matt जैक और एमली से उनका फोन लेता है और बाहर फेंग देता है फिर कॉलर एक लोकेशन फेशता है और Matt को वहां पहुचने के लिए कहता है तभी उसके तीसरे पार्टनर सेल्विन का फोन आता है वो भी Matt की ही तरह खवराया हुआ था Matt कहते है कि शान्थ हो जाओ और बताओ क्या हुआ है वो बताता है कि मेरी कार में बॉंब है और कॉलर ने बताया है कि ये तुम्हारी वज़े से है उसके साथ उसकी गल्फेंड भी थी जो इस कार से निकलना चाती थी वो समझने को त्यार ही नहीं थी कि उनके पास कॉलर की बात मानने के इलावा कोई रास्ता नहीं है वे उसी लोकेशन पर खड़े थी जो लोकेशन मैट के पास भेजी गई थी जब वो अपनी गल्फेंड को जवरदस्ती बिठा रहा था तो उन्हें एक पुलिस वाला देख लेता है जैसे ही पुलिस वाला उनके पास आता है लड़की कार को ओपन करके बाहर भाग जाती है और कार में विस्पोर्ट हो जाता है उस विस्पोर्ट के कारण शैलविन उसकी गल्फेंड और पुलिस वाला तीनों मारे जाते है इस धमाके से मैट परिशान हो जाता है और अपनी कार को वहां से भगा ले जाता है फिर वो कॉलर को कहता है कि तुम आ मैंट पुष्टा है क्या तुम्हें पैसे चाहिए, कोलर कहता है ये समय सवाल करने का नहीं है, फिर मैंट अपनी वाइफ हैदर को कोल करता है, वो हैदर को बताता है कि एक आदमी है, जिसने हमारी कार में बॉंब लगा दिया है, जैक और एमली भी मेरे ही साथ है, अगर हमने वो नहीं किया जो वो चाहता है, तो वो ट्रीगर दबा देगा, हैदर कहता है कि मैं फुलिस को फोन करती हूँ, लेकिन मैट ऐसा करने से मना कर देता है, फिर मैट कहता है कि AIG बैंक में जाओ, और वहाँ से safety deposit बोक्स लाओ, जो की मेरे नाम से है, वे तुमें मुझ से बात करवाने को कहेंगे, तुम उनकी बात मुझ से करवा देना, फिर कॉलर कहता है कि जब तक तुम्हारी वाइफ बैंक जाती है, तुम कहीं भी अपनी कार पार करके अराम कर लो, फिर वो कॉलर के फोन को silent कर देता है, उसका बेटा पूस्ट है कि पापा वो हमें मारने की कोश करता है, तो उसकी वाइफ उसकी बात मैनेजर से करवाती है, वो पूछता है आपकी वाइफ शेफटी deposit box लेने आई है, क्या करना है सब, मैट कहता है कि वो box उसे दे दो, मैनेजर पासवर्ड पूछता है, और मैट पासवर्ड बता देता है, फिर जब हैदर बैंक से बाहर आजाती है, तो मैट उसे इशारा करके अपने पास आने को कहता है, तभी कोलर कहता है कि प्लैन चेंज हो गया है, बैंक के पास जो नीला सूट पहने एक आदमी अकेला बैठा है, ये बैग उसके पास बिजवा दो, मैट ऐसा ही करता है, हैदर जैसे ही वो बैग उस आदमी के पास रखती है, वहाँ धेर सारी पुलिस आजाती है, और उस आदमी को गिरफतार कर लीती है, पुलिस वाले हैदर को भी बकड कर ले जाते हैं, फिर वे पुलिस वाले मैट के पास भी जाने लगते हैं, और मैट कार को भगा लेता है, फिर वो कोलर कहता है कि चिंता मत कर पुलिस वालों को मैंने ही बुलाया था मैट पुछता है कि ऐसा क्यों किया बोलर कहता है हर सवाल का जवाब नहीं होता तुम्हें क्या लगता है मैं थोड़े से रुपियों के लिए काम करूँगा मुझे तो दुबाई में जो तुम्हारे अकाउंट में पड़े हैं 208 मिलियन यूरो वो चाहिए फिर वो एक और लोकेशन फेज़ता है और वहाँ आने के लिए कहता है जब मैट वहाँ जा रहा था तो वो फोन को म्यूट कर देता है और अपने बेटे जग को बॉम्ब की तस्वीर दिखा के पूछता है क्या तुम्हें इसके अंदर फोन जैसा कुछ दिखाई दे रहा है जग कहता है हाँ फिर वो कहता है कि डैड अब तो आप टिवी में भी आ गए है तभी उसके फोन पर उसकी वाइट की कॉल आती है फोन पर यूरोपॉल से एंजिला नाम की लेडी ओफिसर बात कर रही थी उसे लग रहा था कि ये सब कुछ मैट कर रहा है लेकिन मैट कहता है कि मेरा यकिन मानो मेरी कार में बॉम्ब है फिर वो उससे पूसता है कि क्या आप यहाँ सेलफ़ोन सेवा बंद कर सकती है क्योंकि ये बॉम्ब सेलफ़ोन से जुड़ा हुआ है वो मना कर देती है इतने में कॉलर की अवाज आती है मैट हैदर वारी कॉल कटकर देता है कॉलर कहता है कि जल्दी लोकेशन पर पहुचो, फिर मैट उस लोकेशन पर पहुच जाता है, वहाँ पटरी के दूसरी ट्रव उसके पार्टनर एंडरेस की कार खड़ी थी, और उसकी कार में भी सेम टू सेम बॉम लगाया हुआ था, और एंडरेस को बताया गया था कि ये मैट के कारण हो रहा है, एंडरेस मैट से माफी मांगता है, कि अगर मुझसे कोई भूल हुई है तो मुझे माफ कर दो, लेकिन जाने दो, कॉलर मैट को एंडरेस से, अटराइज लिक्रिडेशन के लिए कहता है, फिर मैट एंडरेस को उसके लिए मनाता है, एंडरेस मैट क उठाने के लिए कहता है और एंड्रेस को शूट करने का ओर देता है मैट मना कर देता है और गन बाहर फेंट देता है तभी उन दोनों के बीच में से एक ट्रेन गुजरती है और ट्रेन के जाने के तुरंट बाद एंड्रेस की कार में विस्पोर्ट हो जाता है फिर मैट वहा और उसकी कोल डिश्कनेट हो जाती है। तैनल से बहाँ निकलते ही, वो देखता है कि वहाँ पर पुलीस का बड़ा सान नाका लगा हुआ है। और मैट वहाँ अपनी कार रोग देता है। सब लोग उसके ओपर गन टान देते हैं। वो देखता है कि फोन में अभी भी नोसिक ने ला रहा है। अब हैदर भी वहाँ पर आ जाती है। फिर वो चिला के कहता है कि मेरी कार में बॉंब है। क्या कोई हैल्ब कर सकता है। वहाँ पर बॉंब स्क्वेड टीम भी आई हुई थी। वो अपना रोबर्ट भेज कर कार के नीचे जैक करते हैं। लेकिन कार के नीचे कुछ भी नहीं था। फिर ओफिशर एंजला मैट से बात करने के लिए आती है। मैट कहता है कि पहरे जैक और एमली को कार से बहा निकालो। ओफिशर कहती है कि हम आपका सहयोग करने के लिए ही आए हैं। और आपसे भी उमीद करते हैं कि आप भी कोई बेव कोई भरा काम नहीं करेंगे। फिर बॉम सुक्रेट की टीम कार की चारो विंडो चेक कर दी है। विंडो में ऐसा कुछ भी नहीं था जिससे उन्हें कोई नुक्सान पहुँचे। इस गिवे कार के चारो तरवाजे उतारने लगते हैं। ओफिशर बताती है कि हमने बर्लिन के सभी मोबाइल्स में कुछ दिर के लिए सेवाईं बंद कर दी है। फिर ओफिशर पूछती है ऐसा कैसे हो सकते है कि इसनी बड़ी कमपनी के एक ही दिन में डो मालिकों को मार दिया गया हो और तीसरा बच जाए। तो आपका इतना सारा रूपिया लेकर कहा जाने का प्लान है। मैट कहता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। ओफिशर कहती है कि मुझे तुम पर विश्वास नहीं है। तुमने अपने क्लाइंट्स को बहुत नुक्सान पहुँच जाया होगा। तबी तो तुमारे पास इतनी महंगी कार है। बॉम स्क्वेर टीम कहती है कि शीट के नीचे कोई सैंसर नहीं है। फिर वें जैक और एमली को कार्ड से बाहर उतरने के लिए कहती है। लेकिन जैक कहता है कि मैं अपने पापा को छोड़ कर कही नहीं जाओंगा। फिर मैट कहता है कि बेटा, मैं इस गुट्थी को सुलचाई बीना कार्ड से बाहर नहीं निकलूँगा। मैं वादा करता हूँ, काम खतम होने के बाद मैं जरूर आऊँगा। फिर वो अपनी वाइव से बात करने के लिए कहता है। वो अपनी वाइव को कहता है कि मैं तुम से और बच्चों से बहुत प्याड करता हूँ। उसकी वाइब खुद को पुलिस के हवाले करने के लिए कहती है लेकिन वो कहता है कि मैं खुद को निर्दो साबित करके ही राऊंगा ओफिसर कहती है कि हम उसे ढूड लेंगे मैट कहता है आपको मेरा विश्वास करना होगा फिर वो वहाँ से कार भगा लेता है ओफिशर किसी को भी गोली ना चलाने का उडरो देती है जब वो वहाँ से कार भगाता है तो उसके फोन में शीखने भी आ जाता है तभी उसके पास फिर से किलर का फोन आता है वो उसे पैसे क्रांसफर करने के लिए कहता है लेकिन मैट कहता है कि पैसे तो मैं तुमसे मिल कर ही दूँगा वरना चाहो तो मुझे बम से उड़ा सकते हो फिर वो मैट के पास लोकेशन भेज़ता है और उसे वहाँ आने के लिए कहता है उस लोकेशन पर प्रोटेस्ट चल रहा था मैट अपनी कार को साइड में पार्ग कर देता है तभी एक नकाब पोश बंदा काड़ी में आकर बैट जाता है फिर वो कहता है कि मुझे लगता है हमें शांत जगह पर जाना चाहिए फिर मैट एक शांत जगह पर अपनी कार रोक लेता है फिर वो आदमी अपना नकाब हटा कर अपना चेहरा दिखाता है, वो कोई और नहीं बलकि मैट का पार्टनर एंडरिस था, मैट उसे पूछता है कि तुम तो भी स्पोर्ट में मारे गए थे, एंडरिस कहता है कि जब ट्रेन वहां से गुज़री तो मैं कार से निकल गया था, मैट कहता है कि 18 साल से मैं तुम्हारे साथ काम कर रहा हूँ, एंडरिस कहता है कि इसी लिए तो मैं अब चाहता हूँ, कि 18 साल में हमने जो कुछ भी जोड़ा है, मैं उसे लूँ और एक नए चेहरे के साथ दुनिया के किसी कोने में एश करूँ, फिर मैंने एक प्लैन बना एंडरिस कहता है कि मैं सारी मनी क्रिप्टों में चेंज कर दूँगा, और फिर किसी को पता भी नहीं चलेगा कि पैसे कहा गए, फिर मैट कहता है कि मैं तुम्हें एक ज्यान के बाद बताता हूँ, जिस इंसान के पास खोने को कुछ भी ना हो, उससे हमेशा ड़के रहना साइए, फिर वो अपनी कार को भगाता है, कार की स्पीड बहुत ही टेस थी, इसलिए एंडरिस सीट वेल्ड लगा लेता है, फिर मैट कार को नदी में गिराने की कोशिस करता है, लेकिन कार नदी में ना गिर कर उसके पुल के उपर ही अटग जाती है, फिर मैट अपनी की आवाज सुनाई जाती है कि बरलीन में एक ही दिन में तीन धमाके हुए इन धिमाकों ने पूरे शहर को दहला दिया लेकिन अच्छी बात ये थी कि ये कोई आतंकवादी हमला नहीं था बलकि ये नानाइट कैपिटल कंपनी के मालिकों का आपसी जगडा था जो की अब खत स्टोरी के साथ तिल दन बाई बाई